हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज का हमारा विषय है विवाह में देरी और आज का प्लेनेट है गुरु। गुरु किस प्रकार से, अर्थात गुरु की ऐसी कौन सी स्थिति होती है जिसके कारण विवाह में देरी बनती है। गुरु भी विवाह में देरी कराता है, उसके बारे में चर्चा करेंगे। इसके साथ ही मैं आपको एक योग और बताऊंगा, उसके कारण भी दिखने में वह सामान्य सा योग लगता है, लेकिन उसके कारण भी अनेकों कुंडलियां हमने देखी है, उनमें विवाह में देरी के योग बनते हैं। तो सबसे पहले तो आप इस चार्ट को देख लें। यहाँ पर एक जन्म पत्रिका बनी हुई है और यहाँ पर सभी राशियाँ लिखी हुई है, उनके नाम लिखे हुए हैं, उनके स्वामी लिखे हुए हैं। जैसे मेष राशि का स्वामी मंगल होता है, वृषभ राशि का स्वामी आप देख लें शुक्र होता है। तो इस प्रकार से आपको सभी राशियों के स्वामियों को समझना है, बिना इसके ज्योतिष सीखना संभव ही नहीं है। अब आपको आपकी कुंडली खोलकर देखनी है। यदि आपकी कुंडली में भी इस प्रकार का योग है तो आप उसे समझ सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे गुरु की। गुरु के लिए शास्त्रों में लिखा है, स्थान हानि करो जीव, अर्थात गुरु जिस स्थान पर बैठता है उस स्थान की हानि करता है, उस स्थान को हानि पहुंचाता है, नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है, चाहे वह शुभ राशि हो चाहे अशुभ राशि हो। गुरु जहां देखता है वहां शुभ फलों की वृद्धि करेगा। आपकी जो कुंडली है, अगर उस कुंडली में सप्तम भाव, यहाँ पर आप देखेंगे कुंडली में सप्तम भाव लिखा हुआ है, एक लड़के के लिए उसकी पत्नी का भाव है, एक लड़की के लिए उसके पति का भाव है। आपको अपनी जन्म कुंडली देखनी है, अन्य कोई भी कुंडली खोलकर नहीं देखनी, केवल जन्म कुंडली, लग्न कुंडली देखनी है। और लग्न कुंडली में सप्तम भाव में यदि गुरु अकेला बैठा हो, किसी भी राशि में हो, सप्तम भाव सातवां भाव, चाहे लड़का हो चाहे लड़की, दोनों में से कोई भी हो सकते हैं, उनकी कुंडली में गुरु यदि सप्तम भाव में अकेला बैठा होना चाहिए, उसके साथ कोई और प्लेनेट ना हो।
तो विवाह में देरी के योग अवश्य बनेंगे। गुरु सप्तम भाव में बैठ जाए, अकेला हो, तभी ऐसी स्थिति बनेगी। यदि गुरु सप्तम भाव में वक्री स्थिति में है, अर्थात वक्री है, तो स्थितियां और भी खराब हो सकती है। यदि कुंडली में गुरु सप्तम भाव में पाप ग्रहों के साथ बैठ गया, जैसे राहु के साथ बैठ गया, शनि के साथ बैठ गया, तो और स्थिति ज़्यादा गंभीर हो सकती है। लेकिन आज का विषय है, अकेला गुरु सप्तम भाव में बैठा हुआ है तब भी व्यक्ति का विवाह जल्दी नहीं होता है, उसमें देरी होती चली जाती है। गुरु शुभ मांगलिक कार्यों को देने वाला है और यदि अकेला सप्तम भाव पर बैठा हुआ है तो वैवाहिक संबंधित मामलों में वह स्थान हानि करेगा। इस स्थान पर बैठकर, सप्तम भाव सप्तम स्थान में बैठकर उस भाव की हानि करेगा, उस भाव के शुभ फलों में कमी करेगा। हालांकि केंद्र में बैठकर वह लग्न को देखेगा, लाभ स्थान को देखेगा, उसके अलावा वह पराक्रम तीसरे भाव को देखेगा, तो पराक्रम की वृद्धि करेगा। व्यक्ति की नौकरी अच्छी होगी, कामकाज अच्छे होंगे, शरीर से भी स्वस्थ है मान लीजिए, इनकम भी अच्छी है, सारी स्थितियां अच्छी है, लेकिन विवाह नहीं हो रहा है। अकेला गुरु सप्तम भाव में बैठा है तो विवाह में देरी के योग बनते हैं। पहली स्थिति। अब मैं आपको दूसरी स्थिति बता रहा हूं। इस योग के कारण भी विवाह में देरी के योग बनते हैं। सप्तम भाव जो है, कुंडली में जो सप्तम भाव है, ध्यान से देखें इस सप्तम भाव को। इस भाव में कोई भी राशि लिखी हुई हो सकती है आपकी कुंडली में, कोई भी राशि लिखी हुई हो सकती है, कोई भी अंक लिखा हुआ हो सकता है। उसका स्वामी कौन है उसे आप खोजें। मान लीजिए सप्तम भाव में एक या आठ का अंक लिखा हुआ तो मंगल स्वामी होगा। यदि सप्तम भाव में दो और सात का अंक लिखा है तो शुक्र स्वामी होगा सप्तम भाव का, तो वहां पर आपको शुक्र को देखना होगा ऐसी कुंडली में। तीन और छः का अंक सप्तम भाव में लिखा है तो बुध को देखना होगा। चार का अंक लिखा है तो चंद्रमा को देखना होगा। पाँच का अंक लिखा हुआ है तो सूर्य को देखना होगा। नौ और बारह का अंक लिखा है तो आपको गुरु को देखना होगा। यदि सप्तम भाव में नौ या बारह धनु या मीन राशि लिखी हुई है तो आपको दोनों में से कोई एक राशि ही होगी, एक अंक ही लिखा होगा, या तो नौ लिखा होगा या बारह लिखा होगा। ऐसी स्थिति में आपको कुंडली में गुरु को देखना होगा। या सप्तम भाव में दस या ग्यारह का अंक लिखा हुआ है, दस हो या ग्यारह हो, ऐसी स्थिति में आपको शनि को देखना होगा। अपनी लग्न कुंडली देखनी है, जन्म कुंडली देखनी है। तो सप्तम भाव का जो स्वामी है कुंडली में कहीं पर भी बैठा हुआ है, सप्तम भाव का स्वामी कुंडली में कहीं पर भी बैठा हुआ हो, उसके आगे पीछे वाले भावों में, उससे एक भाव पहले और एक भाव आगे वाले में यदि पाप या क्रूर ग्रह हो, जैसे मंगल, राहु, केतु, सूर्य, शनि, इनमें से कोई प्लेनेट बैठे हों, तब भी विवाह में देरी बनती है। मान लीजिए किसी की कुंडली में सप्तमेश तीसरे भाव में बैठा हुआ, मान लीजिए तीसरे भाव में बैठा हुआ सप्तम भाव का स्वामी, लेकिन उस व्यक्ति की कुंडली में दूसरे भाव में और चौथे भाव, आगे पीछे के भाव कौन कौन से होंगे? पीछे का भाव दूसरा होगा, आगे का भाव चौथा होगा। तो दूसरा और चौथा भाव पाप ग्रहों से पीड़ित हो या पाप ग्रह बैठे हुए हों, सप्तमेश तीसरे भाव में हो, दूसरे भाव में और चौथे भाव में मंगल, राहु, केतु, शनि, सूर्य में से कोई प्लेनेट बैठे हों, एक एक प्लेनेट भी हो, तो ऐसी स्थिति में भी विवाह में देरी बनती है। तो दूसरा योग यह रहा कि सप्तम का जो स्वामी है वह कुंडली में कहीं पर भी बैठा हो और उसके आगे वाले भाव और पीछे वाले भाव में, या उसके पहले वाले भाव या बाद वाले भाव में, आगे पीछे के जो भाव होते हैं, जैसे लग्न में बैठा हुआ है सप्तमेश, तो सप्तमेश से आगे दूसरा भाव है और पीछे वाला भाव बारहवां भाव है। तो यदि सप्तमेश लग्न में बैठ जाए, अकेला बैठा हुआ, कोई पाप ग्रह साथ में नहीं है, लेकिन बारहवें घर में, बारहवें भाव में और दूसरे भाव में यदि शनि, राहु, केतु, मंगल, सूर्य में से कोई एक एक प्लेनेट भी बैठे हों, एक प्लेनेट बारहवें भाव में बैठा हो, एक प्लेनेट दूसरे भाव में बैठा हो, तब भी विवाह में देरी बन जाती है। सप्तमेश अकेला है या उसके साथ कोई प्लेनेट बैठा है उसको नहीं देखना है, लेकिन सप्तमेश जहाँ पर भी बैठा है उसके आगे पीछे भावों में भी यदि पाप ग्रह या क्रूर ग्रह जैसे सूर्य मंगल है या राहु केतु शनि में से कोई प्लेनेट बैठे हुए हैं, तब भी समस्याएं खड़ी हो जाती है। एक उदाहरण से आप समझ लें, यहाँ पर आप देखें मेष लग्न की कुंडली है। मेष लग्न की कुंडली में आप देखेंगे, यहाँ पर मैंने आपको बता रखा है, ध्यान से आप देखें, यहाँ पर आप देखेंगे कि शुक्र जो है वह नवम भाव में बैठा हुआ है, सप्तम भाव का स्वामी नवम भाव में बैठा हुआ है। और आप यहाँ पर देखेंगे कि राहु दशम भाव में बैठा हुआ है मकर राशि पर, और सूर्य आप देखेंगे इस कुंडली में आठवें भाव में बैठा हुआ है।
और ऐसे व्यक्ति की कुंडली में शुक्र पाप कर्तरी योग में होने से विवाह में देरी हो रही है। तो ये दो योग आपने समझे, इन योगों के प्रभाव से भी विवाह में देरी बनती है। अलग अलग कुंडलियों में इसके अलग अलग उपाय किए जाते हैं। पाप ग्रह कौन है, क्या स्थिति है, उसको देखी जाती है, उसको देखना पड़ता है, तभी समाधान किए जाते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।